Hello everyone, I welcome all of you to GATE Wallah. पढ़ाने के लिए देश का कोना कोना आ गई है टीम द्रोणा। आज मैं आप लोगों को मिलवाने वाला हूं mechanical GATE द्रोणा टीम से, जो कि अपने आप में बेमिसाल है। इस टीम का हर मेंबर, आपको बता दूं, इस टीम का हर मेंबर बेताज बादशाह है अपने सब्जेक्ट का। और जब आप इस टीम से मिलोगे तो आप बोलोगे जानदार, शानदार, जिंदाबाद। तो मैं आपको रीजन बताता हूं मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं। इसका रीजन है, इस टीम में जितने भी mechanical को पढ़ाने वाले टीचर्स हैं, हर किसी का बैकग्राउंड आईआईटी से है, दो एक्स आईएएस ऑफिसर हैं, तीन GATE ऑल इंडिया रैंक वन हैं, और इस टीम का जो mechanical की कोर टीम का जो टीचिंग एक्सपीरियंस है एक सौ एक साल का है। और आपको बता दूं, एक से लेकर एक सौ एक रैंक तक कोई भी ऐसी रैंक नहीं होगी जो इस टीम के मेंबर ने प्रोड्यूस नहीं की होगी। Aproop sir, over to you, आप क्या बोलना चाहेंगे इस टीम के बारे में?
Sir, I think this is the most balanced team I have seen for mechanical engineering, क्योंकि ऐसा अमूमन होता है कि इतने सारे सब्जेक्ट्स होते हैं तो बहुत बार होता है कि टीम में किसी सेक्शन में या किसी सब्जेक्ट में कोई वीक पार्ट है, बट ये टीम बहुत ही बैलेंस्ड है। हम लोगों ने इस चीज़ का बहुत ख्याल रखा है कि हर एक सेक्शन के, हर एक सब्जेक्ट के best of the best teachers लाए जाएं ताकि स्टूडेंट का हर एक सब्जेक्ट बेस्ट क्वालिटी कंटेंट के थ्रू प्रिपेयर कर सके वो।
तो बेटा मैं आप लोगों को बता दूं, GATE का जो एग्जाम होता है mechanical का, उसमें चार सेक्शन होते हैं। पहला सेक्शन जो होता है engineering mathematics and general aptitude का, दूसरा जो सेक्शन होता है वो होता है थर्मल एंड फ्लूइड का, तीसरा जो सेक्शन होता है वो डिजाइन का होता है, और चौथा जो सेक्शन होता है वो production, basically manufacturing, material science, industrial का होता है। तो सर मिलवाते हैं अपनी टीम से, आप ही लीड कीजिए इसको।
Okay, so we will start with the first section, that is production and industrial engineering, जिसमें सबसे पहले मैं आप लोगों को इंट्रोड्यूस कराने वाला हूँ, अ, GATE एंड ईएससी की फील्ड के सबसे एक्सपीरियंस टीचर से स्वदेश सर, जिनको किसी इंट्रोडक्शन की शायद ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि इनके पढ़ाए हुए नोट्स से और इनके लिखे हुए बुक्स से सिर्फ स्टूडेंट्स ही नहीं, इवन टीचर्स भी पढ़ते हैं। आज भी हम इनके बुक्स और इनके नोट्स को रेफर करते हैं। उस सब्जेक्ट की जितनी नॉलेज इनको है, जितना इनको इन एंड आउट पता है, शायद ही किसी और टीचर को पता होगा। So over to you Swadesh sir.
Thank you very much. जैसे thank you very much team, as आपने बोला यहाँ का हर मेंबर बहुत एक्सपीरियंस्ड है और मैं पिछले तीन चार दिन से इंटरेक्ट कर रहा हूँ। Really I am very happy that team कुछ बहुत बड़ा प्रोड्यूस करेगी। जैसे हम, आ, हम तीन लोग हैं जो, आ, प्रोडक्शन, इंडस्ट्रियल और मटेरियल साइंस को हैंडल करेंगे। तो मैं आपको क्या बताना चाहता था, मैं 23 ईयर्स से पढ़ा रहा हूँ इस सेगमेंट में। तो उसमें होता क्या है generally if you go to different places that या तो syllabus पूरा नहीं होता या फिर ऐसी कुछ ट्रिकी चीजें होती हैं जो टीचर टच ही नहीं करते। For example, for example metrology is there. Metrology में GATE में फ्रीक्वेंटली क्वेश्चन आता है अलाइनमेंट टेस्ट और एक्सेप्टेंस टेस्ट, कोई पढ़ाता ही नहीं है उसे, हम लोग पढ़ाएंगे और उसके GATE के क्वेश्चन आते हैं।
जब भी ऐसा होता है कि या तो टीचर को जल्दबाजी में syllabus खत्म करना होता है क्योंकि कुछ रिक्वायर्ड नंबर ऑफ आवर्स हैं, उतने उससे ज्यादा नहीं पढ़ाएंगे, या फिर हो सकता है टीचर को नहीं आता हो तो कुछ ये टॉपिक नहीं कवर करते। फॉर एग्जाम्पल ड्रिलिंग में है, ड्रिलिंग जब पढ़ाते हैं that, that you know cast iron को क्लियरेंस एंगल क्या होगा रटवा देते हैं जनरली हम, ब्रिटल डक्टाइल मटेरियल के लिए, आ, पॉइंट एंगल क्या होगा रटवा देते हैं। अनलेस एंड अनटिल जो 8 और 9 जो एंगल सेंट्रल में उसके अंदर नहीं घुसेंगे तो थोड़ा बहुत ट्विस्ट आ गया तो अब, अब बच्चा हैंडल ही नहीं कर पाएगा। तो हमारी जो टीम है 3 लोगों की जो production industrial material science handle करेगी, उसमें हम, हम वी विल मेक श्योर आपका syllabus भी कंप्लीट हो, each and every fundamental is discuss properly, और आपके जो क्वेश्चंस हैं जो P, PYQ भी करेंगे और उसके बाद नए क्वेश्चंस भी बनाएंगे, जिस so, so that we make sure that you understand each and every fundamental. ऐसा ही कुछ करने वाले हैं हम।
बिल्कुल सर, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। और जैसे सर ने कहा कि बहुत सी जगह कुछ चीज़ों को कटवा दिया जाता है जो कॉन्ट्राडिक्टिंग होती हैं, या तो टीचर्स को ही बहुत कंफ्यूजन होता है तो शायद वो अपने बच्चों को क्या क्लियर करेंगे। जैसे सर और हम डिस्कस भी कर रहे थे कि अब आने वाला जो GATE का एग्जाम है वो ओबीई बेस्ड होने वाला है, है ना। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि मैं बात करूं यहाँ पर मशीनिंग की, मशीनिंग के बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जो कि आपको लेंदी लगते हैं पर वो लेंदी है नहीं, क्योंकि बहुत सी जगह सिर्फ GATE को ये माना जाता है कि भाई ये फॉर्मूला बेस्ड एग्जाम है। आज भी आप बच्चों से बात करिए तो वो यही बोलेंगे सर फॉर्मूला बेस्ड एग्जाम है, फॉर्मूला तो याद करना है, हैंडबुक है, इसमें हम फॉर्मूला याद करेंगे और हो जाएगा। ऐसा नहीं है। जैसा मैंने कहा कि अब GATE का पैटर्न ओबीई बेस्ड होने वाला है, तो यहां पर आपको बेसिक से जाना पड़ेगा, आपको डेरिवेशन के थ्रू जाना पड़ेगा, डेरिवेशन समझनी होंगी, ऑब्जर्वेशंस को समझना होगा, तभी आपका यहाँ पे आउटकम आएगा। और सबसे अच्छी बात इस टीम की यह है, अ, कि हम एज ए टीचर यहाँ हम आपके सारे टेस्ट सीरीज के क्वेश्चन डिजाइन करेंगे। तो sir, uh, Amit sir.
Thank you, sir. Uh, I am, uh, really glad to work with this team. Uh, highly experienced and, uh, highly motivated to give the best quality of, of the content. And, uh, one more thing which I want to add in this, uh, दो चीजें हम लोग बात करेंगे। सबसे पहले हम बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट से मिलते हैं जिनके जो नंबर हैं वो GATE में 56 आ रहे हैं, है ना। बहुत बहुत बड़ा क्राउड ऐसा है जिनके 56 आते हैं, 60 आते हैं। Sir, how I can convert this into 75 और 80? Okay, so, uh, what I will suggest, suppose I'll take the example of the industrial engineering. Industrial engineering में एक टॉपिक है dual price. Okay, so dual price actually what I have seen that no teacher is going to touch that. Okay, या फिर कर भी रहे हैं तो they are not having the depth knowledge, so they are not explaining it well, है ना। हमें करना क्या है, ज्यादातर स्टूडेंट जो अच्छी मेहनत कर रहे हैं और उन्हें लगता है कि मैं कहीं से पढ़ा हूँ और आ, मैं नंबर लेके आया हूँ 56, next year I will secure 75, वो फिर भी वो गैप फुलफिल नहीं हो रहा है, दो साल में भी फुलफिल नहीं हो रहा है। उसका रीजन ये है कि वो जो हमें 20 नंबर्स बढ़ाने हैं उसके लिए हमें वो 10 क्वेश्चंस या 8 क्वेश्चंस वो सॉल्व करने हैं जो कोई और ना कर पाए। और इशू यही है कि लैक ऑफ नॉलेज में हम लोग उसी कंटेंट को मिस कर देते हैं। Here the team is going to deliver the best quality and best content. Best content का मतलब हम आपका एक एक टॉपिक कवर करेंगे, एक एक topic, nothing we are going to left. अब सोच के देखिए, अगर आपका पूरा syllabus कंटेंट पूरा क्लियर है तो how you not you are not going to secure the 80 marks और 90 marks. Okay, and please remember we are having the capability to produce the rank 1 also.
Yes.
Okay, we are not here to, uh, uh, make you sure, make sure that you will be getting 70 marks or 56. What we are going to deliver, we are, our target is to produce rank 1 here. Okay, and one more thing, most of the people are having the industry experience also. Okay, uh, कोई IES से आया है, कोई है ना बहुत किसी PSU से आया है। तो एक पॉइंट और भी आता है, वो ये है कि नंबर तो सर आ गए, मेरे 90 नंबर आ गए सर, मेरे 95 नंबर, मैं आप ध्यान से सुनिएगा, 56 की बात नहीं हो रही है, है ना, यहाँ पर बात हो रही है 90s के अबव लाने की। तो मेरे नंबर तो आ गए sir, but when I am going to face the interview I am having the high heart beat. हाँ, मेरी भी हो सकती है वो, ठीक है ना। तो हुआ क्या कि सर इंटरव्यू देने जा रहा हूं, सर क्या करूंगा? Please remember, the industry people are going to ask the question which are related to the industry. They are not going to ask you the formula.
Yes.
Okay. So ultimately what we are going to deliver you, suppose अगर मैं अपना एग्जांपल लूं तो इंडस्ट्रियल engineering में सारे टीचर अपनी फील्ड का आपको रियल लाइफ यूज सिखाएगा, उसका यूटिलाइजेशन क्या है वो सिखाएगा। अब सोच के देखिए, अगर मैं आपको ये बता दूं कि ड्यूल प्राइस का क्या सेंस है और how the industries are going to use this concept to make sure they are not investing more money और they are utilizing their resources in a very ultimate manner, very very you can say optimized manner. Okay, so definitely when you are having that kind of touch of industry, you will be facing the con, मतलब you will be feeling confident when you are going to face the interview also. Okay, so ठीक है, मतलब ये चीजें आपको मिलेंगी तो रैंक 1 के लिए तैयार करेंगे, है ना, टॉपर्स के लिए तैयार करेंगे और साथ ही साथ इंटरव्यू में भी टॉप कराने की तैयारी कराएंगे।
बिल्कुल।
Thank you sir, thank you.
Okay, so this was the production and industrial engineering team, uh, Swadesh sir, Aditya Pal sir and Amit Dikshit sir. And जैसा कि इस डिस्कशन के थ्रू आपको पता चला होगा, this is the best quality of this team कि ये टीम जो है एक टीम की तरह काम करने वाली है। हम सबका एक ही अल्टीमेट गोल है कि स्टूडेंट्स को बेस्ट क्वालिटी कंटेंट देना, स्टूडेंट्स को जो भी चीज़ें चाहिए उनके टारगेट तक पहुंचने के लिए, एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर करने के लिए, एग्जाम्स को क्रैक करने के लिए, एंड इवन आफ्टर एग्जाम्स अगर आप किसी इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं या आपको कोई करियर रिलेटेड गाइडेंस चाहिए उसको प्रोवाइड करने के लिए। और हम सब एक दूसरे को भी गाइड करेंगे। स्वदेश सर के एक्सपीरियंस का use Amit Dikshit sir and Aditya Pal sir भी यूज करेंगे, देवेंद्र नेगी सर के एक्सपीरियंस का यूज उनकी टीम भी करेगी। तो इसी तरीके से सारे टीचर्स एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट भी करेंगे। So next we will move on to the Thermal and fluid team, जिसमें the first faculty that I am going to introduce is Mr. Devendra Singh Negi, none other than the head of Department of Mechanical Engineering. He is one of the most loved teacher in GATE Mechanical and मुझे नहीं लगता कि इनको भी किसी इंट्रोडक्शन की जरूरत है। शायद अगर आप GATE Mechanical के स्टूडेंट हैं तो आप कहीं ना कहीं इन्हें जानते ही होंगे, आपने कहीं ना कहीं इनका वीडियो देखा ही होगा। So over to you Mister Negi sir.
Thank you so much sir. जैसा कि अप्रूप सर ने बोला कि ये जो GATE का गेम है ये किसी सिंगल टीचर का गेम नहीं है, ये पूरी टीम का गेम है। तो थर्मल में मैं पढ़ाने वाला हूं, मेरे साथ विनय सर पढ़ाने वाले हैं, संदीप सर पढ़ाने वाले हैं और उसके साथ साथ विनोद सर भी पढ़ाने वाले हैं। तो हमारी अप्रोच क्या रहने वाली है थर्मल पार्ट में, वी विल मेक श्योर कि पूरे कॉन्सेप्ट्स को हम बेसिक से स्टार्ट करें, बेसिक से स्टार्ट करके एडवांस लेवल तक लेकर जाएं, ताकि इंटरव्यू में अगर आपसे कोई एडवांस क्वेश्चन पूछा जाता है, फॉर एग्जांपल रिसेंटली बार्क के बहुत सारे इंटरव्यूज में नेवियर स्टोक्स इक्वेशन का डेरिवेशन पूछ लिएगा। जनरली लोग उसको छेड़ते नहीं है, लेकिन पूरा डेरिवेशन हम लोग आपको करवाने वाले हैं ताकि आप एग्जाम तो क्रैक करो, बट उसके बाद जो इंटरव्यू वाला प्रोसेस होता है वहां पर आप अटके नो, अटके नहीं, क्योंकि यही तो मेन है कि आपको कहीं ना कहीं जॉब तक पहुंचना है, पीएसयू तक जॉब पहुंचना है, कहीं ना कहीं आपको आईआईटी तक पहुंचना है, तो आप हमको, हम आपको वहां तक ले जाने वाले हैं, बीच में आपको नहीं छोड़ेंगे। एक और चीज सर जो मैं बोलना चाहूंगा, मेरा जो पर्सनल एक्सपीरियंस है, जब मैंने एग्जाम लिखा था, ऑनलाइन एग्जाम लिखा था, तो सर कई बार बच्चे ये सोचते हैं कि मुझे क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं। बेटा ये आप अपने दिमाग से निकाल दो कि आपको सिर्फ क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं, आपको क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं, करेक्टली करने हैं और मिनिमम टाइम में करने हैं। तो हम आपको ये गेम सिखाने वाले हैं कि GATE के क्वेश्चंस जो आते हैं, जो नए क्वेश्चंस आते हैं, उनको कैसे अटेम्प्ट किया जाए और मिनिमम टाइम में उसको सॉल्व किया जाए। तो मेरे साथ जुड़े हुए हैं विनय सर। विनय सर भी आपको फ्लूइड मैकेनिक्स और मैथमेटिक्स का थोड़ा ज्ञान देने वाले हैं। Sir over to you.
Yeah, so my name is Vinay Kumar. Many of you might be seeing me for the first time with this team, and I'm really elated to work with such a team, like including Swadesh sir, Aditya Paul sir, and Amit sir, everyone in the team actually. And coming to the subjects that I take, or before, uh, you trust me, I would like to say I've previously worked with BARC, Bhabha Atomic Research Center, and previous to that, I was an officer in Hindustan Petroleum, HPCL basically. So I had certain good amount of, uh, industry experience as well for quite some time. And coming to the subjects that I take, I'll teach you two subjects in English for now, because I can't speak much Hindi, sir, <laughs> because I, I'm from, uh, basically Andhra Pradesh. So these two subjects I'm going to teach you is engineering mathematics in English and fluid mechanics for English batch. So I would like to spend just 1 minute on these two subjects. Many people, uh, even Vishal Soni sir, you might be taking engineering mathematics. The common complaint that we receive from students is that we are not good at maths, or we don't know, uh, we, it's, we feel very difficult to solve mathematics questions. Maths is always that subject which supports physics. Understood? If you learn maths as a topics in mathematics, you will never able to, uh, gain some good knowledge in mathematics. For example, if you see matrices, you come to know about stress tensors. If you know about calculus, you see all the differentiations, differential equations, slopes, bendings, everything. Clear? And once you teach queuing theory, you will come to know about probability, normal distributions, everything. So this is the way how you need to learn mathematics.
And let us suppose if I'm teaching heat transfer, for example, if I give you 1D condition and two boundary conditions, a maths teacher is good enough to solve that equation. But why a heat transfer teacher is teaching that equation is, you need to understand the physical significance of each and every equations. That's the very important thing. Otherwise, maths is 90% enough to solve all the technical derivations. Clear? So, for example, I would like to give you one way in understanding. There are three things: data, knowledge, and skill. First thing, I can have 15 textbooks of fluid mechanics in a folder. Then I just have data. I don't have any knowledge of that. Understood? Second thing, when you study those books, you just get the knowledge. Clear? Then the skill, third point is very important. For example, if I take Bernoulli's equation, knowing Bernoulli's equation is knowledge, and the 2 points, deciding the 2 points where to apply it is the skill. Understood? And you will get the skill only if you learn it practically. And in this team, every teacher is having very good experience in practicality. And I strongly recommend you, whenever in future we are taking classes, you please keep the notebook with you and you please go through each and every point that we are going to deliver you. That would definitely make you crack interviews and everything. And sir, I would like to take privilege to tell one point here. GATE examination is almost like saturated because it's been conducted for 20, 35 years almost, and that pattern of questions you can easily guess. But the main part comes to you after you qualify the exam, because there is something called interview, and that's the place where many people step back again. So in this team, we are everyone almost, we have cleared PSUs, BARC, IITs, sab kuch. So we have enough experience. So please just go through the things and follow with a very a good discipline and concentration when you're studying. That's it. Thank you all.
Hello everyone, so I am Sandeep Chandrakar और मैं आपको uh, पढ़ाने वाला हूँ हीट ट्रांसफ़र और आपके पास फ्लूइड मशीनरी का कुछ पार्ट। सो बेसिकली जब हम uh, सबसे पहले तो मैं टीम के बारे में थोड़ा सा बोलना uh, चाहूँगा कि uh, अगर मैं स्टूडेंट होता तो भी ये मेरी बेस्ट टीम होती, और अगर मैं अभी टीचर हूँ, फैकल्टी हूँ, तो भी ये मेरी बेस्ट टीम है, क्योंकि यहाँ पे, यहाँ पे जो भी फैकल्टी मेंबर्स है, जो भी है, इनके पास इतना ज़्यादा वास्ट एक्सपीरियंस है। इवन हमेशा एक जो टीचर होता है वो हमेशा सीखने की कोशिश करता है, और हमेशा हम भी यही कोशिश करते हैं ताकि स्टूडेंट्स को हमेशा उससे बेनिफिट हो, क्योंकि अपडेट हमेशा रिक्वायर होती है, तो अपडेट हम हमेशा करने वाले हैं और आगे करेंगे भी। सो, uh, सबसे पहले तो ये टीम के बारे में मैंने आप लोगों को बोला, और uh, अभी मैं uh, जो डील करने वाला हूँ हीट ट्रांसफर सब्जेक्ट, क्योंकि पास्ट कुछ सालों में ये जो सब्जेक्ट का जो वेटेज है, ठीक है, जैसे अगर आप प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस देखेंगे, प्रीवियस ईयर्स का पेपर भी एनालिसिस करेंगे, तो इसका जो वेटेज है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ा हुआ है। और जो क्वेश्चंस है, क्वेश्चंस ऐसे नहीं है कि आपके पास स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चंस आ रहे हैं, क्वेश्चंस का जो लेवल है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। और पहले स्टूडेंट्स की मेंटेलिटी होती थी कि हम चलो ठीक है ये सब्जेक्ट तो फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, हम ऊपर ऊपर से पढ़ के चले जाएंगे तो क्वेश्चंस बन जाएंगे। बट अब जो सिचुएशन है ना, सिनारियो है, वो चेंज हो चुका है। अब आपके पास, आपको अगर किसी भी पर्टिकुलर अगर आप फॉर्मूला है उसका अगर आपको डेरिवेशन नहीं पता तो मुझे नहीं लगता कि आप उस प्रॉब्लम को क्रैक कर पाएंगे, क्योंकि पास्ट जो, पास्ट ईयर का जो पेपर था वो तो काफ़ी कुछ सिखा के गया है। तो ये जो सब्जेक्ट है, ये सब्जेक्ट मैं डील करने वाला हूँ, बहुत बेसिक से स्टार्ट करेंगे और मज़ा आने वाला है। और सेकेंड पार्ट अगर मैं बात करूँ जो फ्लूइड मशीनरी वाला जो पार्ट है, बेसिकली जब हम डायनामिक्स वाले पार्ट में आते हैं, फ्लूइड डायनामिक्स वाले पार्ट में आते हैं, तो बेसिकली तीन इक्वेशन से पूरा जो डायनामिक्स वाला पार्ट है हम कवर करते हैं। आपके पास conservation of mass, conservation of energy and the momentum equation. So जो आपके पास जो फ्लूइड मशीनरी वाला जो पार्ट है वो कहीं ना कहीं पूरा का पूरा जो एप्लीकेशन है वो आपके पास मोमेंटम इक्वेशंस का एप्लीकेशन है, जहाँ पे हम स्टार्ट करते हैं इंपैक्ट ऑफ जेट से, फिर हम जाते हैं टर्बाइंस की तरफ, स्पेशली वाटर टर्बाइन, यहाँ पे हाइड्रोलिक फ्लूइड मशीनरी की अगर मैं बात कर रहा हूँ तो, और उसके बाद फिर हम पंप्स भी कवर करते हैं। तो वो जो सारा चीज़ है मैं कवर करने वाला हूँ यहाँ पे, और बहुत मज़ा आने वाला है, मैं बहुत इंजॉय करने वाला हूँ इस टीम को, ठीक है। तो आप भी काफ़ी चीज़ें सीखने वाले हो यहाँ से। तो फिर over to Apuroop sir.
Thank you so much sir. So this was our fluid and thermal part, uh, जिसको डील करने वाले हैं Devendra Negi sir, Vinay sir and Sandeep Chandrakar sir. And yeah there is one more person who is in this team who is not with us right now. उसके बारे में देवेंद्र नेगी सर आपको बताएँगे।
तो बेटा अब मैं बेसिक थर्मोडायनामिक्स फ्लूइड मैकेनिक्स पढ़ाने वाला हूँ हिंदी में, सर फ्लूइड मैकेनिक्स पढ़ाने वाले हैं इंग्लिश बैच में, sir heat transfer and fluid machinery पढ़ाने वाले हैं। इसके अलावा जो एप्लीकेशंस ऑफ थर्मोडायनामिक्स वाला पार्ट है, जैसे कि आइस इंजन, पावर प्लांट, आपका रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग, उसके लिए मैं again I will use this word sir, बेताज बादशाह, क्योंकि जो विनोद सर का एक्सपीरियंस है स्टीम टर्बाइंस के साथ डील करने का, वो इंडस्ट्री का हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस की बात ही अलग होती है। तो विनोद सर आप लोगों को ये तीनों सब्जेक्ट पढ़ाने वाले हैं and again I am saying he is going to teach the best sir.
So now we will move on to the design part, uh, जिसमें मैं भी एक पार्ट हूँ, and I will be taking the engineering mechanics and strength of materials for this part. Uh, engineering mechanics की बात करूँ तो, uh, engineering mechanics is one of the basic subjects of mechanical engineering. Uh, engineering mechanics के कॉन्सेप्ट्स अगर स्टूडेंट्स के क्लियर नहीं होते हैं तो बहुत सारे सब्जेक्ट्स में उनको प्रॉब्लम आती है, जिसमें सबसे बड़ा स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल ही है। अगर स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल के, uh, क्वेश्चंस आपको बनाने हैं तो engineering मैकेनिक्स का नॉलेज होना चाहिए। Theory of machines and vibrations के अगर क्वेश्चंस आपको बनाने हैं तो engineering मैकेनिक्स के बेसिक कॉन्सेप्ट्स आपके क्लियर होने चाहिए। तो ये जो पार्ट है ये डिज़ाइन का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट मुझे लगता है, क्योंकि इससे ही शुरुआत होती है डिज़ाइन की। तो इसको काफ़ी इन डेप्थ तरीके से हम लोग पढ़ने वाले हैं। बेसिक से स्टार्ट करेंगे। अगर आपका इलेवन ट्वेल्थ का फिजिक्स क्लियर नहीं भी है तब भी engineering मैकेनिक्स में मैं कोशिश करूँगा कि आपके सारे कॉन्सेप्ट जो हैं बेसिक से एडवांस तक क्लियर हों। जितने वैरायटी के क्वेश्चंस पॉसिबल हैं, जितने वैरायटी के क्वेश्चंस आ सकने की पॉसिबिलिटी है, वो सारे कुछ हम लोग कवर करने वाले हैं। इसके बाद स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल की बात करूँ, बहुत इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है। स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में जिन चीज़ों के बारे में हम पढ़ते हैं, बीम्स, कॉलम्स, ये सारी चीज़ें हम लोग यूजुअली देखते हैं, तो इनको विजुलाइज करना, इनको इमेजिन करना, इनके कॉन्सेप्ट्स को फिजिकली समझना बहुत आसान होता है। तो इसको काफ़ी इंटरेस्टिंग तरीके से कवर करने की कोशिश करेंगे और इसमें भी बहुत वैरायटी के न्यूमेरिकल्स पॉसिबल हैं, बहुत वैरायटी के न्यूमेरिकल्स बनते हैं। इनफैक्ट पिछले कुछ सालों से काफ़ी नए क्वेश्चंस आ रहे हैं स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल के, तो हम कोशिश करेंगे कि सारे टाइप के न्यूमेरिकल्स हम लोग कवर करें, ज़्यादा से ज़्यादा करने की कोशिश करें। इसके बाद I will give the mic to Vishwajeet sir, who is going to take the most difficult part of design, that is theory of machines and vibration. Sir.
Sir आपने आज फिर से डरा दिया। जब हम कॉलेज में पहुँचते हैं ना तो कॉलेज में सीनियर सबसे पहले यही डरा देते हैं कि थ्योरी ऑफ मशीन से बच के रहना। सो, मेरा नाम विश्वजीत वर्मा है, मैं आप सभी लोगों को theory of machine and vibrations ये पढ़ाने वाला हूं। एक चीज मैं पूरी टीम के लिए बोलना चाहूंगा कि आ, आपको फॉर्मूले बता दिए, आप उससे क्वेश्चन लगा लो, GATE में रैंक ले आओ, वो हमारा लीस्ट एम है। हमारा मेन एम ये है कि हम आपको सब्जेक्ट फील करा दें, क्योंकि भाई फीलिंग इंपॉर्टेंट है। और अगर आप सब्जेक्ट को फील कर ले गए तो फिर क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे, GATE में रैंक आ जाएगी, सब्जेक्ट से मोहब्बत हो जाएगी। तो जहां पर हम छोड़ेंगे ना, उसके बाद आप बहुत अच्छी अच्छी किताबें खुद से पढ़ पाओगे, समझ पाओगे, है ना। Most of the crowd students की जो हमें देख रही है, शायद इनमें से कई सारे बच्चे 50 मार्क्स 60 मार्क्स क्वेश्चन पढ़ के भी, हैंडबुक पढ़ के भी ले आते होंगे, लेकिन 60 से 90, 95 का जो सफर है ना, वो तब आप तय कर पाओगे जब आपको कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी, सब्जेक्ट की फीलिंग और सब्जेक्ट से मोहब्बत हो जाएगी। तो हम ये करने वाले हैं। और एक चीज और, I am lucky enough, you are lucky enough कि हम mechanical की बात कर रहे हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स की, कंप्यूटर साइंस की होती तो तुमको हम कुछ दिखा भी नहीं पाते। 0 1 0 1 इलेक्ट्रॉन है, होल है, कुछ नहीं दिखेगा, सिर्फ समझो। हमें जो बातें करनी है थ्योरी ऑफ मशीन की, वाइब्रेशन की, हमें पढ़ाना है वाइब्रेशन की स्पीड बढ़ती है तो धीरे धीरे फोर्स वाइब्रेशन का एम्पलीट्यूड रिड्यूस होते होते कांस्टेंट हो जाता है। फील कर लो थोड़ा सा, नहीं समझ में आया घर का कूलर ऑन करके देख लो, खत्म बात। रोलिंग नहीं समझ में आ रही है, सड़क पे निकल जाओ, गन्ने वाला खड़ा है उसको देख लो। वेल्डिंग समझनी है, पढ़ हमसे लो, सड़क पे निकल जाओ, वेल्डिंग देख लो, दैट्स इट। चीजें इतनी आसान है। स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल सर पढ़ाएंगे तो थोड़ा बहुत एनिमेशन सर देंगे, समझ लो, फिर अपने घर की छतें देखना स्टार्ट करो, कॉलम बीम सब दिख गया, दैट्स इट, खत्म। बहुत इजी है। और you are going to be lucky enough कि इस टीम से आप वो चीजें समझने वाले हो, किताब और रियलिटी के बीच का गैप खत्म हो जाएगा। So over to Kuldeep sir.
Hello everyone. So अगर आपने देखा होगा कि जब भी हम किसी भी कंपटीशन एग्जाम की प्रिपरेशन करते हैं तो कहीं ना कहीं जैसा होता है कि आप प्रिपेयर कर रहे हो लेकिन कई सारी ऐसी चीज़ें होती है जिससे आपको अवेयरनेस बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। जैसा फॉर एन एग्जाम्पल मैं बात करूं कि आपने GATE दे दिया, ओके, उसके बाद क्या, उसके बाद आपके पास क्या अपॉर्चुनिटी हो सकती है उस GATE स्कोर को यूज़ करके। अगर GATE से पहले आपको किन चीज़ों की अवेयरनेस होनी चाहिए, किन चीज़ों का आपके लिए यूटिलाइजेशन होना चाहिए, बहुत सारी ऐसी अपडेट्स होती है जो कहीं ना कहीं आपके लिए बहुत बड़ा रोल प्ले करती है और वो आपको पता होनी चाहिए। जैसा कि यहाँ पे जो टीम फॉर्म हुई है उसका मकसद ही यही है कि आपको केवल कंटेंट पढ़ाए नहीं, उसके अलावा आपको एक मोरल सपोर्ट करें, आपको एक डायरेक्शन दें कि जैसे आपने देखा होगा कि पुराने टाइम में क्या होता था कि जो टीचर्स होते थे वो गुरु होते थे, ठीक है। वो गुरु का मतलब क्या होगा कि वो आपको लाइफ में भी हेल्प करते थे कि आपको कैसे चीज़ों को डिलीवर करना चाहिए, क्या आपको कैसे अपनी, अ, सारी चीज़ों को मैनेज करना चाहिए, आपका स्टडी रूटीन कैसा होना चाहिए। कहीं ना कहीं अगर हम जो अचीवर्स होते हैं उनकी बातें सुनते हैं तो हमें एक आइडिया लगता है कि किस तरी-, तरीके से उन्होंने सक्सेस को हासिल किया है, किस तरीके से उनका रूटीन था, क्या वो उन्होंने किया है जिस वजह से वो आज एक टॉप रैंकर में आ चुके हैं। वो एक्सपीरियंस के जो की पॉइंट्स होते हैं वो कहीं ना कहीं आपको हेल्प करते हैं। तो that's, that is my job कि मैं आप लोगों को ऐसे लोगों से मिलवाऊं जो कहीं ना कहीं आपको ऐसा एक्सपीरियंस शेयर करें जो आपकी प्रिपरेशन में आपको एक अलग ही डायरेक्शन दें। एंड जो हमारी टीम है, ओवरऑल हमारा एम यही रहेगा कि हम चाहेंगे कि आपको पढ़ाने के अलावा भी आपको डेस्टिनेशन तक पहुंचाएं। जैसा कि नेगी सर ने कई सेशन में आपको बोला होगा कि हमारा मकसद तब तक नहीं रुकता है जब तक आपके साथ, अ, फर्स्ट सैलरी रिसिप्ट नहीं आ जाती है। जब आपके हाथ में फर्स्ट सैलरी रिसिप्ट आ जाएगी उस दिन हमारा टास्क पूरा होता है। तो आप अगर कहीं पे भी हो, चाहे आप थर्ड ईयर में हो, फोर्थ ईयर में हो, आपको GATE के बारे में अवेयर करने से लेकर आपको फर्स्ट सैलरी रिसिप्ट पहुंचाने तक की हमारी जिम्मेदारी है। तो मैं उसमें आपको बहुत ही ज़्यादा कंट्रीब्यूट करने वाला हूँ, बहुत सारे आपको इसके बारे में डिटेल बताने वाला हूँ एंड डेफिनेटली गाइज वो आपको अलग ही लेवल पे हेल्प करेगा।
तो uh, सबसे पहले तो मैं अपने आप को इंट्रोड्यूस कर देता हूँ। My name is Vishal Soni और I have I studied in a tier two college, एक प्राइवेट कॉलेज से मैंने बीटेक किया है, बट उसके बाद फिर मैंने ईएससी एग्जाम क्वालिफाई किया, Indian engineering services. First time में मेरी 98 रैंक थी, सेकंड टाइम में ट्वेंटी फिफ्थ रैंक थी। तो जितने भी लोग ये सेशन देख रहे हैं, जितने भी लोग ये सोचते हैं कि यार वो एक एवरेज स्टूडेंट हैं, जितने भी लोग ये सोचते हैं शायद उन्होंने बारहवीं में कुछ अच्छा अचीव नहीं किया, उन सभी लोगों को मैं ये होप देता हूँ कि आप ज़िंदगी में बहुत कुछ बड़ा कर सकते हो। उसके लिए दो चीज़ें होती हैं, एक या तो आप अपनी गलतियों से सीख लो या तो दूसरों की गलतियों से सीख लो। तो हम एज ए टीचर आपको ये इंश्योर करते हैं कि जो गलतियां हमने अपनी टीचिंग कैरियर में की, जो स्ट्रगल्स हमने किए, उस स्ट्रगल से हम आपको बचा के रहेंगे। रही बात engineering मैथमेटिक्स की, तो उसका वेटेज आपके सभी ब्रांचेस में तेरह परसेंट के पास, तेरह परसेंट के बराबर यानी थर्टीन मार्क्स का है। अगर मैं अमूल्य रतन सर को भी मिला लूँ इसमें तो अट्ठाईस नंबर के दो पर्सनैलिटीज यहाँ पे खड़े हुए हैं जिनसे पढ़ के आपके अट्ठाईस नंबर आने वाले हैं। तो मैं आप सभी लोगों को एक चीज़ ये बताता हूँ कि engineering मैथमेटिक्स और आ, इन, आ, जो एप्टीट्यूड वाला सब्जेक्ट होता है, जनरली इंजीनियर उसको इग्नोर करता है। वो सोचता है कि यार चलो टेक्निकल सब्जेक्ट बहुत अच्छे से कवर अप कर लेते हैं, इसको तो बाद में देखेंगे। तो पहली चीज़ मैं चाहूँगा कि आप सभी लोग ये माइंडसेट चेंज करें, इन सब्जेक्ट्स को भी उतनी ही इंपॉर्टेंस दें जितना कि आप अपने टेक्निकल सब्जेक्ट्स को देखते हो, क्योंकि नंबर तो नंबर होते हैं। आप दो नंबर चाहे मैथ्स में लेके आओ, चाहे आप दो नंबर टेक्निकल सब्जेक्ट्स में लेके आओ, एग्जाम में कभी भी ईगो की फाइट नहीं होनी चाहिए।
रही बात मैथमेटिक्स की, जनरली मैंने ये देखा है कि जो इलेक्ट्रिकल और ईसी के स्टूडेंट्स होते हैं वो मैथमेटिक्स जल्दी कैचअप कर लेते हैं, mechanical और सिविल को थोड़ा सा टाइम लगता है। उसके पीछे का रीज़न शायद मैं ऐसा कुछ समझ पाता हूँ कि mechanical और सिविल में जो एक ट्रेंड चला रहा है, कल्चर चला रहा है, उस कल्चर में हम लोग अफेक्ट हो जाते हैं। कोई बताता है कि भाई मैथ्स हमें समझ में नहीं आएगी, ऐसा नहीं है। मैथमेटिक्स जैसा कि विनय सर ने भी बोला कि अगर आप मैथमेटिक्स को इमीडिएट अपने सब्जेक्ट्स में अप्लाई कर लोगे ना तो इट बिकम्स वेरी इंटरेस्टिंग। अगर आप कर्ल पढ़ रहे हो उसका इमीडिएट सिग्निफिकेंस आप देख लो, अगर आप कहीं पे डाइवर्जेंस पढ़ रहे हो उसका इमीडिएट सिग्निफिकेंस देख लो, तो बहुत इंटरेस्टिंग हो जाता है। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, एक फोबिया होता है, मैंने देखा बारहवीं क्लास में जो फिजिक्स पढ़ता है वो फिजिक्स में कंफर्टेबल होता है, केमिस्ट्री में थोड़ा कंफर्टेबल है, मैथ से सबको डर रहता है बारहवीं में। तो एक चीज़ बहुत क्लियर कर दूं, और आईआईटी के मैथमेटिक्स और GATE के मैथमेटिक्स बहुत डिफरेंट है। आईआईटी में भले ही आपको मैथमेटिक्स बहुत डिफिकल्ट लगती हो, GATE के मैथमेटिक्स बहुत आसान होती है यार। तेरह में से ना बारह नंबर आप मिनिमम एफर्ट डाल के ला सकते हो। तो मैं अपने एंड से ये मेक श्योर करता हूँ कि अगर आप मेरी क्लासेस में आते हो, सिर्फ क्लास नोट्स भी पढ़ के जाते हो ना, तो तेरह में से आपके बारह नंबर कहीं नहीं गए, थोड़ा सा और एफर्ट डाल दोगे तो तेरह भी आ जाएंगे। और एक पॉइंट मैं और ऐड करना चाहता हूँ कि सर, नेगी सर भी इस बात से एग्री करेंगे कि यार वन टू वन गाइडेंस का ज़माना चला गया, अब ज़माना है मेनी टू वन गाइडेंस का।
तो आपने जैसा भी देखा कि इस टेक्निकल टीम के साथ साथ नॉन टेक्निकल में हम और विशाल सर आपको हेल्प आउट करने वाले हैं। इसमें आपको मैथ्स और एप्टीट्यूड, एप्टीट्यूड का सेक्शन मैं डील करूंगा। एप्टीट्यूड में आपको अर्थमेटिक रीजनिंग, इसके साथ साथ मैं आपको ये याद दिला दूं कि आईआईटी बॉम्बे ने आपको एक नया पैटर्न इंट्रोड्यूस किया है एप्टीट्यूड में, that is spatial aptitude, special aptitude भी आप इसे बोल सकते हैं। जैसा कि engineering में चाहे वो mechanical हो, सिविल हो, इलेक्ट्रॉनिक्स हो, इलेक्ट्रिकल हो, कंप्यूटर साइंस हो, हर जगह विजुअलाइजेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो वो विजुअलाइजेशन पार्ट को कंप्लीट करने के लिए, उसे समझने के लिए, वो विजुअलाइजेशन कैसे करें, वो चीज को engineering समझ पाए, इसके लिए ये स्पेशल एप्टीट्यूड को भी डाला गया है। तो ये पार्ट भी हम लोग कंप्लीट करेंगे और पूरा syllabus, मतलब ईच एंड एवरीथिंग आपको एक प्रॉपर पैटर्न में कंप्लीट कराया जाएगा। तो शुरू जो बच्चे अभी जीरो में स्टार्ट कर रहे हैं उनको जीरो से लेकर हंड्रेड तक ले जाना, ये हमारी टीम का कर्तव्य है और ये पूरा होगा। Sir.
So this was the entire team of mechanical engineering, जिसमें आपने को ने देखा कि one of the most experienced faculties भी हमारे साथ हैं, one of the most followed teachers भी हमारे साथ हैं। हम सारे के सारे मिलकर एक दूसरे को बहुत अच्छी तरह से कॉम्प्लीमेंट करते हैं। सारे सब्जेक्ट्स की बेस्ट पॉसिबल फैकल्टी हम लोगों ने यहाँ लेकर आई है। और इसके अलावा मैं चाहूँगा कि नेगी सर कुछ बोलें, अ, आप लोगों के batches के बारे में।
यस सर। बेटा एक चीज और ऐड करना चाहूंगा, हो सकता है फ्यूचर में आप में से कुछ लोग engineering साइंसेस एक्सी पेपर के लिए प्रिपरेशन करें, तो हम लोग mechanical का जो भी syllabus पढ़ाने वाले हैं उसमें एक्सी का syllabus भी पढ़ाएंगे। तो basically we are going to teach ME plus XE.
एक तीर से दो
एक तीर से दो निशाने सर। तो जहां तक batches की बात है तो मैं आपको कुछ चीजें बताता हूं क्या हम लोग फॉलो करने वाले हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, दो ही बैच होंगे, दो ही वैरायटी के बैच होंगे इन टर्म्स ऑफ लैंग्वेज। या तो हिंदी का बैच होगा और प्योर इंग्लिश का बैच होगा। I am again repeating for my South Indian students, there will be two type of batches on the basis of language, either Hindi और pure English. I am again repeating, pure English. Pure English means there, there will be not even a single sentence in Hindi, so that you can understand each and every concept. Now, sir, we are having two types of batches, right?
Yes sir. There will be weekday batches and there will be weekend batches. So weekday Hindi batch, weekday English batch. Similarly, weekend Hindi batch and weekend English batch. Weekday batches का मतलब है classes will be from Monday to Friday. Weekend batches का मतलब है classes will be on Saturdays and Sundays. Weekday batches and weekend batches की timing जो है वो नेगी सर आप लोगों को बताएंगे।
Yes. So, uh, as sir told, weekday batch will be from Monday to Friday and it will be 4 hours class. 7 p.m. we are going to start and it will end at 11:30 p.m.
Yes.
In between, you will be having half an hour break, and this is about sir weekday batch.
Yes.
Now, weekend batch will be on Saturday and Sunday. 4 hours class will be 4 hours or 5 hours?
4 hour class, 4 hour cla-, uh, 5 hour class on Saturday and 9 hour class on
5 hours. 5 hours class you will be having on Saturday and 9 hours class you will be having on Sunday. So again, uh, your Saturday class will start at 6 p.m. It will go up to 11:30 p.m.
11:30.
In between, you will be having half an hour break, and your Sunday class will be starting at morning 9 o'clock. It will go up to 8 o'clock and you will be having multiple breaks. Don't worry about that.
Uh, weekday and weekend इन दोनों batches के पीछे का जो हम लोगों का लॉजिक है वो ये है कि वीकडे batches वो स्टूडेंट्स, uh, रेफर कर सकते हैं जो कॉलेज के साथ प्रिपेयर कर रहे हैं और जिनको लगता है कि वो कॉलेज के साथ मैनेज कर पाएंगे अपने GATE की प्रिपरेशन को, तो आप मंडे टू फ्राइडे क्लासेस देख सकते हैं। सैटरडे संडे का जो आपका टाइम होता है वो आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हैं, इसके अलावा कोई और एक्टिविटी है वो कर सकते हैं। वीकेंड बैच के पीछे का जो सबसे इंपॉर्टेंट रीजन था कि बहुत सारे ऐसे भी स्टूडेंट्स हैं जो जॉब के साथ प्रिपेयर कर रहे होते हैं, बहुत सारे ऐसे भी स्टूडेंट्स होते हैं जो फाइनल ईयर में होते हैं, वो शायद अपनी कॉलेज की प्रिपरेशन के साथ GATE की प्रिपरेशन को नहीं मैनेज कर पाते हैं, तो उनके पास दो दिन का जो एक्स्ट्रा टाइम है सैटरडे का और संडे का, उस सैटरडे संडे की batches में वो अपनी GATE की प्रिपरेशन कर सकते हैं। अगर आप सेकेंड ईयर के स्टूडेंट्स हैं, अगर आप थर्ड ईयर के स्टूडेंट हैं और अगर आप कॉलेज के साथ मैनेज कर पा रहे हैं, then I would suggest कि आप वीकडे batches रेफर कर सकते हैं, वीकडे batches में जा सकते हैं। और अगर आप, अ, फाइनल ईयर में हैं, अगर आप, अ, जॉब के साथ प्रिपेयर कर रहे हैं और अगर आप वीकडेज में फ्री उतने नहीं हैं, तो आप वीकेंड batches में एंटर कर सकते हैं। इसके अलावा we have, uh, 2024 batch and 2025 batch, तो दो batches हैं आपके पास।
Yes.
उसके बारे में नेगी सर आप लोगों को डिटेल में बताएंगे।
बेटा आप लोगों के लिए दो batches हैं। 2024 वाला जो बैच है उसका नाम है पराक्रम बैच और उसका जो फीस स्ट्रक्चर है फाइव ट्रिपल नाइन, पांच हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए। और जो 2025 का बैच है उसका नाम है श्रेष्ठ बैच और उसकी फीस है seven triple nine sir.
Yes,
Yes. और मैं सजेस्ट करूंगा जो लोग थर्ड ईयर में हैं वो 2024 वाला ज्वाइन कर लें, जो लोग सेकंड ईयर में हैं 2025 वाला ज्वाइन कर लें।
वो 2025 वाला ज्वाइन कर। तो आप लोगों को वीकडे, वीकेंड, हिंदी, इंग्लिश 2024 के batches के लिए भी मिलेंगी एंड 2025 के batches के लिए भी मिलेंगी। So you have multiple batches to choose from. आप लोगों को सारे डायरेक्शंस मिलते रहेंगे, साइड बाय साइड हम लोग आपको गाइड करते रहेंगे अपने सेशंस में भी कि अगर आप सेकेंड ईयर के स्टूडेंट हैं, थर्ड ईयर के स्टूडेंट हैं, तो आपके लिए परफेक्ट strategy क्या होनी चाहिए, कौन से batches आप लोगों के सूटेबल रहेंगे।
सर लास्ट में मैं एक पॉइंट ऐड करना चाहूंगा कि हम लोगों के batches और लोगों से कैसे डिफरेंट हैं। तो पहला point, again I am saying please listen carefully, यहां पर हर टीचर जो है वो अपने सब्जेक्ट का बेताज बादशाह है। They are specialist not generalist. पहला point. Point number two, we are going to replicate the offline structure. हम लोग क्या करने वाले हैं, जो ऑफलाइन में होता आया है उसी को ही ऑनलाइन में रेप्लिकेट करने वाले हैं। एक बारी में आपका एक सब्जेक्ट होता है वही होने वाला है। ऐसा नहीं है कि आपके तीन तीन चार चार सब्जेक्ट चल रहे हैं और आपको कंफ्यूजन है कि सर कौन सा सब्जेक्ट कहां पढ़े, किससे पढ़े, कैसे पढ़े। तो यहां पर वो कंफ्यूजन नहीं होने वाली है। एक बारी में आपको एक टीचर पढ़ाएगा, बेस्ट पढ़ाएगा, आपको किसी भी कंफ्यूजन में रहने की जरूरत नहीं है। इसके अलावा आपको हर क्लास के बाद डीपीपी मिलने वाली है, फ्रीक्वेंटली आपको असाइनमेंट्स मिलने वाले हैं, आपके टेस्ट होने वाले हैं ताकि आप अपने आप को इवैल्यूएट कर पाओ। फॉर एग्जांपल अगर आपने वीकडे वाला बैच ज्वाइन किया है, मंडे टू फ्राइडे आपकी क्लासेस होंगी, सैटरडे आप रिवीजन करो, प्रैक्टिस करो, संडे आप लोग टेस्ट लिखो। Sir
So that was all about our batches. इसके अलावा uh, विशाल सर आप कुछ कहना चाहते
सर, uh, मेरा एक क्वेश्चन ये भी था कि जो हम लोग मेनी टू वन गाइडेंस की बात कर रहे हैं तो वो एक स्टूडेंट कैसे एक्सपेक्ट कर सकता है, बिकॉज ये this guidance comes with a very expensive price, so how a student can expect
बिल्कुल सर।
this facility?
तो बेटा मैं आप लोगों को बता दूं, मतलब बहुत बार मैंने देखा कि लोगों ने अस्सी अस्सी हजार, बच्चों ने सर अस्सी अस्सी हजार रुपए पे किए सिर्फ मेरे से थर्मल फ्लूइड की गाइडेंस के लिए। लेकिन यहां पर क्या होने वाला, आप लोगों के लिए स्पेसिफाइड व्हाट्सएप ग्रुप्स बना देंगे सर। व्हाट्सएप ग्रुप बनाए जाएंगे जहां पर हर टीचर एडेड होगा। आपको, आपको प्रोडक्शन, आपको मैन्युफैक्चरिंग का डाउट है सर आंसर करेंगे, आपको थर्मल का डाउट है सर आंसर करेंगे, आपको डिजाइन का डाउट है सर आंसर करेंगे। मैं क्या बोलना चाह रहा हूं कि अब वो जमाना गया। Again I am saying it is the, it is not the game of single teacher, it is the game of whole team. Actually it is the game of team Drona.
हैं? At the end एक और चीज मैं ऐड करना चाहता हूं, there is one more faculty who is not with us right now, but he is going to soon join our mechanical engineering team, and let me tell you, he is one of the legendary teacher of the design subjects. So soon आप लोगों को ये रिवील होगा कि वो नेक्स्ट, uh, टीचर, वो नेक्स्ट फैकल्टी इस टीम में कौन ज्वाइन करने वाला है। So this was all about the mechanical engineering team जो आप लोगों को पढ़ाने वाली है यूट्यूब पे पेड batches में। एंड मुझे नहीं लगता कि इस टीम से पढ़ने के बाद आप लोगों को किसी भी चीज़ की दुविधा होगी, किसी भी सब्जेक्ट के लिए कोई और रिसोर्स की जरूरत होगी, because this is one of the best mechanical engineering team that exist right now for GATE and ESE. So thank you so much everyone. And last में एक चीज, एक छोटा सा मैसेज हम सबकी तरफ से आप लोगों के लिए। So team, are you ready? समय की पुकार है।